मैं आज दाबोटनी चैनल की तरफ से आपको एक ऐसे पदार्थ के बारे में बताने जा रहा हूं जो पूर्ण तरह से प्राकिर्तिक जोड़ा प्राप्त किया जाता है यह आप जो देख रहे हैं यह मधुमक्खी है इस एक पदार्थ प्राप्त कियाता है जिसका नाम सहद है जिसका उपयोग हम लोग काफी अर्शे से करते आ रहे हैं तो आज मैं आपको इस सहद के गुन के बारे में बताने जा रहा हूं यह एक तरह का हर तरह के फूलों का अर्क होता है जो मधुमक्खी द्वारा इकठा किया जाता है इसका औस धिये परियोग मुह के छाले अगर जो मुह में छाले हैं तो 10 गराम सुध सहद में 100 गराम गिरिसरीन तथा 30 गराम महिन पीशा हुआ सुहागा मिला कर सीसी में रख ले इसे रूई द्वारा जीफ पर छालों पर दिन में 3-4 वर लगाएं तो एक से दो दिन में इस परियोग से छाले हमेशा के लिए ठीक हो ज जाते हैं। दूसरा ठकान किसी परकार की सारीरी क्या मानसिक ठकान है तो एक चम्मच सहद और एक गिलास पानी में भली भाती मिला कर पी ले तो ठकान दूर हो जाती है। अगला अगर जो कोई मुख में कोई रोग हो तो बीस गराम पिसा हुआ सुहागा दस गराम सहद में मिलाकर मुख में लगाने से मुख के घाव अच्छे हो जाते हैं। यदि मुह में दुर्गंध आ रहे हैं तो भी इसी परकार पर्योग करें तो मुह के दुर्गंध भी पूरी तरह खत्म हो जाएंगे हता है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सियर करें, सबिस्क्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद पनाए शीक साधभ увид, ए दो किमांद उसी प्लाउ से Mits disguised यहो तो और किमा रह संद हम भी डहतो